News World India देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। कल हमने बात की थी वन नेशन वन इलेक्शन पर, आप सभी का खूब प्यार मिला और आज हम बात कर रहे हैं एक और कानून को लेकर। जी हाँ, ये कानून है समान नागरिक संहिता। जी हाँ, ucc uniform civil code, जिसको लेकर हमने देखा था कि पिछले दिनों बहुत सारी बहसबाजी हुई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भोपाल से दो टूक कहा था कि 2024 से पहले पहले Uniform Civil Code देश भर में लागू हो जाएगा। अगर देखा जाए तो पूरे देश में अभी ऐसा कोई प्रावधान नहीं है, सिर्फ एक गोवा ही ऐसा है जहां पर बहुत पहले से ही ये कानून लागू है। अब उत्तराखंड एक ऐसा राज्य है जो इस पर बहुत तेजी से काम कर रहा है। मेरे साथ मौजूद है News World India के सीएमडी हरीश असवाल जी, जो कि उत्तराखंड से ही है। तो सबसे पहले उनसे जानेंगे कि उत्तराखंड में जो Uniform Civil Code को लेकर चर्चाएं चल रही हैं, उनका क्या कहना है इस पर। सर, उत्तराखंड में पुष्कर सिंह धामी, जो कि धाकड़ धामी के नाम से जाने जाते हैं, यूनिफॉर्म सिविल को लेकर बहुत ज़्यादा वो चिंतित भी हैं और बहुत तेज़ी के साथ इस पर काम करवा रहे हैं।
काजोल, ऐसा है कि मेरी जन्मभूमि उत्तराखंड है, मेरी कर्म भूमि उत्तर प्रदेश है। तो मैं कभी किसी भी किसी भी कानून को इस तरह से नहीं देखता कि मैं मेरी जन्मभूमि में क्या चल रहा है, मेरी कर्म भूमि में क्या चल रहा है। मैं देखता हूँ पूरे देश को एक साथ। जहाँ देश की बात है, Uniform Civil Code की बात है, उसके फ़ायदे क्या होने हैं, उनके बारे में चर्चा होनी चाहिए। मेरा मानना यह है कि Uniform Civil Code होना चाहिए। उसके कारण यह है कि सभी को एक एक नागरिकता सम्मान जो है मिलेगा और उसमें मोस्टली जो सबसे ज़्यादा परेशान तबका दिखाई देता है वो महिलाएं हैं, क्योंकि मुस्लिम उसमें उनके लिए कुछ और मायने हैं, सिख में कुछ और मायने हैं, हिंदू में कुछ और मायने हैं और कई इस तरह की परेशानियां हैं, बच्चियों की शादियों से लेकर परेशानियां हैं, बहुत सारी इस तरह की परेशानी, उन पर चर्चा होनी चाहिए।
हम्म, हम्म।
टॉपिक अच्छा है और मैं समझता हूँ इसमें कोई राजनीति होनी भी नहीं चाहिए।
लेकिन राजनीति बहुत ज़्यादा हो रही है।
अब राजनीति क्यों हो रही है, पहले एक चीज़ बहुत, मैं इसमें आप बोलोगे कि बीजेपी को समर्थन कर रहे हैं, मैं बीजेपी के एजेंडा को अगर मैं पढ़ता हूँ पहले से, उन्होंने जो जो कहा उन्होंने कर दिखाया।
हम्म,
उन्होंने कहा कि हम Uniform Civil Code लाएंगे और मेरे को लगता है कि लाने में कोई परेशानी है भी नहीं।
हम्म,
और अगर कोई ये बोले कि इसमें बीजेपी का फ़ायदा है, तो इसमें कोई बीजेपी का फ़ायदा ढूंढ के बता दे कैसे है।
वो तो सबको समान नागरिकता वाली बात कर रहे हैं। उसमें हिंदू भी हैं, मुस्लिम भी है, सिख भी है, ईसाई भी हैं, सभी लोग हैं। तो इसमें तो सभी को एकजुट होने की बात कर रहे हैं। कहाँ पर वो हिंदुत्व की बात कर रहे हैं?
लेकिन तर्क ये है कि आ, हमने देखा है कि जो मुस्लिम हैं वो ये कहते हैं कि हमारा जो धर्म है, यानी कि जो इस्लाम है, इस्लाम बहुत पहले से ही है, हम उसे बदल नहीं सकते। हमारे इस्लाम में सारी चीज़ें लिखी हैं, हम कैसे एक देश और एक कानून कर सकते हैं, हम अपना अलग कानून चलाएंगे।
देखिए, संविधान से बढ़कर कुछ नहीं है। संविधान में अगर कोई चेंजेस हो रहे हैं तो उससे बढ़कर कुछ नहीं है। कोई ना जात है ना पात है, उससे उससे ऊपर कुछ नहीं हो सकता। और संविधान किसके लिए बना है? इंसानों के लिए बना है। और धर्म किसके लिए बना है? इंसानों के लिए। तो अगर हम एक समान की बात कर रहे हैं तो फिर उसमें ये कहाँ से आ गया कि हमारे इस्लाम में ये जुड़ा है, वो जुड़ा है? तो भैया सीधी सी बात है, अगर तुमको लगता है कि हिंदुस्तान में इस्लाम को, इस्लाम के साथ कुछ वो हो रहा है तो भैया जाइए, बाहर जाइए फिर।
2014 से ही हम देख रहे हैं कि जो देश का मुसलमान है वो ये सोचकर बैठा है, देखिए मैं सारे मुसलमानों को टारगेट नहीं कर रही हूँ, लेकिन कुछ ऐसे मौलाना हैं, कुछ ऐसे उलेमा हैं जो ये कहते हैं कि 2014 के बाद से ही हिंदू राष्ट्र बनाने की कोशिश की जा रही है, मुसलमानों को यहाँ से निकालने की कोशिश की जा रही है। एनआरसी हो गया, सीए हो गया, ये भी इसका एक कड़ी थी, अब ucc हो गया है।
अब आप, आपने एनआरसी की बात करी, एनआरसी में कौन किन मुसलमानों को निकाला गया अभी तक, किन को बोला गया है? एनआरसी में उन्हीं लोगों को लाया गया है जो यहाँ पर घुसपैठियों की तरह आए हैं। उनकी बात की गई, भैया इनकी गिनती होनी चाहिए, कब से हैं, क्या हैं, क्यों नहीं होनी चाहिए? आपके घर पे कोई आके रुक जाएगा, आप उससे क्या बोलोगे कि भैया ये घर आपका हो गया, यह घर है हमारा, इसमें घर में गणना होनी चाहिए कि ये हमारे देश का है भी कि नहीं है। इसमें हिंदू मुसलमान ये ये जो राजनीतिक रूप दे रहे हैं, इसमें सिर्फ वोट की राजनीति है।
लेकिन वही सर, मैं यही पूछना की कोशिश कर रही हूँ आपसे कि हिंदुओं में तो अगर हिंदू मैरिज एक्ट आप देखेंगे तो उसमें तलाक पूरी तरीके से है, अगर आप तलाक देते तो ही आप दूसरी शादी कर सकते हैं, अदरवाइज़ पहले तो एक ही शादी का प्रावधान है, आप दूसरी शादी कर ही नहीं सकते। लेकिन किसी कारणवश अगर आपकी पत्नी की मृत्यु हो जाती है या कोई और वजह होती है तो तलाक का प्रावधान है कि आप तलाक लीजिए, या कुछ ऐसा है कि अगर आपको दूसरी शादी करनी है। लेकिन मुसलमान में या इस्लाम में ऐसा नहीं है। इस्लाम में ये है कि आप, अब तो तीन तलाक आ गया, लेकिन फिर भी बहुत सारे ऐसे केसेस आ रहे हैं, तो बेसिकली मुसलमानों को ये लग रहा है कि उनको टारगेट किया जा रहा है।
देखिए वो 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 वही तो वही तो अब कैसे टारगेट किया जा रहा है? महिलाओं की अगर सुरक्षा की बात होती तो कैसे सुरक्षा देंगे उनको? महिलाएं मुस्लिम की हो, हिंदुओं की हो, सुरक्षा तो दोनों को चाहिए, तो सुरक्षा कैसे देंगे उनको? सुरक्षा क्या बाहर वाले से ही सुरक्षा देंगे? कानून उनके घर के प्रति नहीं होने चाहिए स्ट्रांग? सबसे पहले अपनों से बचाना जरूरी है, बाहर वालों से तो बाद में बचाओगे आप।
अब इस पे राजनीति भी होती है और तर्क दिया जाता है कि जब हम सनातन को लेकर कुछ बहस करते हैं या सनातन को लेकर कुछ बोलते हैं तो फिर राजनीतिक दल या ये कहें कि आरएसएस वाले भी आ जाते हैं, लेकिन आप हमारे इस्लाम के साथ छेड़छाड़ करेंगे तो हम कैसे चुप बैठ जाएं?
नहीं, इस्लाम के साथ छेड़छाड़ हो ही नहीं रही। और पहले तो इसको राजनीतिक रूप जो भी दे रहे हैं वो गलत दे रहे हैं इसको।
इसको राजनीति देने की ज़रूरत नहीं है। अगर एक देश में रहना है, यहाँ का नागरिक है, वो कोई भी हो, अगर वो यहाँ का नागरिक है तो उसको उसको बल्कि गर्व महसूस होना चाहिए कि हमारे देश में एक कानून है, हर किसी के लिए एक कानून है। ऐसा नहीं है कि एक देश हमारा पहला देश ऐसा होने जा रहा है, ऐसे कई देश ऐसे हैं जहाँ एक ही कानून है, वहाँ ना जात है ना पात है, वहाँ एक कानून है, एक कानून के ऊपर बात होती है और सबको एक तरह से। अब यहाँ पर नीच जाति, ऊंच जाति, ये जातियाँ वो जातियाँ, मंदिरों में इसका दखल अंदाजी नहीं होगी, ये मंदिर में नहीं जाएगा, ये मस्जिद में नहीं आएगा, ये मुस्लिम है, ये हिंदू है, ऐसा नहीं होना चाहिए।
अच्छा, कुछ दिनों पहले हमने देखा था कि केरला में एक स्टूडेंट जो है वो बुर्का पहनकर स्कूल के अंदर, कॉलेज के अंदर गई, इसको लेकर बहुत बवाल हुआ। उसने अल्लाह अकबर के नारे भी लगाए, जिसके बाद जो हिंदू स्टूडेंट्स थे वो भगवा लेकर आ गए। अब मेरा मानना ये है कि स्कूलों के अंदर ये क्यों, इसको इसका बदलाव होना चाहिए।
अब देखिए, स्कूल में सबसे पहले तो गलती बिल्कुल मुस्लिम पक्ष की है। वहाँ पर मैं अगर बोलूँगा कि आप बुर्का पहन के आए, स्कूल की एक यूनिफॉर्म है, वो यूनिफॉर्म सबके लिए है, आप उस यूनिफॉर्म में आइए, आपको वहाँ धर्म पढ़ाने थोड़ी बुलाया है, वहाँ पर आपको एजुकेशन सबके समान सब।
तो तर्क फिर सर ये भी आ जाता है ना कि आप तिलक लगा के आते हैं तो फिर वो जो आ, सिखों का होता है वो भी नहीं होना चाहिए, तिरपान जो होती है वो भी नहीं होनी चाहिए, कलावा नहीं होना चाहिए।
नहीं, बिल्कुल मैं देखो, कलावा नहीं होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए। इससे प्रॉब्लम क्या हो रही है ये ये समझने की ज़रूरत है।
तो वही मैं भी जी।
प्रॉब्लम क्या हो रही है कि हमारे यंग जनरेशन जो है इसके अंदर इतना घुसती जा रही है, जहाँ पर मतलब नहीं होना चाहिए यहाँ पर होना चाहिए कि क्या मतलब है कि हमारा कैमरामैन अभी हमारे सामने है वो सरताज है, अब सरताज हमारा कैमरामैन है तो क्या हम इसके साथ कोई दुर्व्यवहार कर सकते हैं? तो फिर हमारे जब हम तीन लोग बैठ के यहाँ पर शूट कर रहे हैं और हमारी टीम में मुसलमान भी और हिंदू भी हैं, तो क्या हम इनको अलग से अलग से वो दे दें इनको जगह कि मुस्लिम जाके उधर बैठिए, या आप कल से आप इस तरह से आइए, ड्रेस्ड अप होके आइए। हमने अपने घर में समानता दी है ना, तो ये समानता इनको अपने घर में पास ऑन करनी चाहिए।
तो यहाँ पर आपने जिक्र किया कि हमारा जो यूथ जो है वो गलत दिशा की तरफ जा रहा है, इसका सबसे बड़ा कारण क्या हो सकता है? क्या हमारी व्हाट्सएप फैक्ट्री?
राजनीति, व्हाट्सएप, देखो आने वाला वर्ल्ड जो है आप इसको रोक नहीं सकते। व्हाट्सएप भी आएगा, वी चैट भी आएगा, चल रहा है, सब कुछ चल रहा है, and there is so many so many things are there कि आप इसको अब बंद नहीं कर सकते। या अब आपका four G, five G, six G ये सब आएंगे और और यूथ इससे ज़्यादा और ज़्यादा कनेक्ट होगा, तो ये चीज़ तो आप बंद नहीं कर सकते। पहले इन्फॉर्मेशन के लिए चिट्ठी लिखी जाती है, अब इन्फॉर्मेशन के लिए व्हाट्सएप किया जाता है।
यानी हम ये समझे कि हमारे देश में कुछ भी आता है, कुछ भी बदलाव करने की कोशिश सरकार करती है तो उसको पॉजिटिव ना लेकर नेगेटिव उसका पहलू ज़्यादा दिखाया जाता है, जिसकी वजह से इंसान समझ नहीं पाता, आम जनता समझ नहीं पाती कि उनके लिए क्या सही है।
आज तक आज तक की जो राजनीति है, आज तक की राजनीति चलती ही ऐसे थी।
कि दो धड़ों में लोगों को बांट दो और ये धड़ा मेरा है, ये धड़ा तुम्हारा है। वो उसको वोट देता, चाहे उसने काम किया या नहीं किया, वो बोलता था यार ये आदमी अपना है, ये पंडित है, ये ठाकुर है, ये मुस्लिम है, इन चीज़ों में बटा हुआ था। अब आने वाला समय ये है ही नहीं जहाँ लोग जाति को वोट देंगे।
अच्छा, ucc जब आता है अगर देश में, क्योंकि सरकार सोच चुकी है, विशेष सत्र बुलाया है सरकार ने और बहुत सारे बिल, महिला आरक्षण बिल भी है इसमें, ucc भी है, वन नेशन वन इलेक्शन पर हम बात कर चुके हैं। ucc और महिला आरक्षण थोड़ा सा मिलता जुलता है, बस ucc में थोड़े से और प्रावधान ज़्यादा है, प्रक्रिया ज़्यादा।
अच्छा, महिला आरक्षण की बात करें, आप एक महिला हैं, आपको क्या लगता है कि एक महिला को सभी अधिकार नहीं मिलने चाहिए?
हम्म।
क्या एक महिला की, एक महिला जब नौ साल की तो उसकी शादी कर देनी चाहिए?
बहुत सारी प्रथा थी हमारे देश में जो खत्म हुई है।
तो होनी चाहिए ना कि नौ साल की बालिका शादी योग्य है? वो समझने योग्य भी नहीं है कि शादी क्या होती है, उसकी शादी कर दी जाती है। तो कानून ये उनके लिए तो अच्छा है ना, उन बच्चियों के लिए कितना अच्छा होगा आने वाला भविष्य। सोचिए कि नौ साल का बच्चा शादी, मतलब ये किसमें मुस्लिम धर्म में लिखा कि नौ साल के बच्चे की शादी कर सकते हो, ये अच्छी बात है।
तो अगर देखा जाए तो इससे सबसे बड़ा जो फ़ायदा होने जा रहा है वो महिला पक्ष को होने जा रहा है, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो
इसमें महिलाओं को भी मैं बोलूँगा कि महिलाओं को भी समझने की ज़रूरत है कि अगर कंधे से कंधा मिलाना है और एक समानता लानी है तो आपको कंधे से कंधा हर जगह मिलाना पड़ेगा। डेलीगेसी वर्ड जो है वो आपको हटाना पड़ेगा कि हम, हमें एज अ महिला ट्रीट किया जाए क्योंकि वी आर वेरी डेलीगेटेड, और बाकी समानता की बात की जाती है वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। सम्मान मतलब सब सम्मान है, है ना, एक जैसे हैं हम दुनिया में हैं, हम सबके अंदर प्राण है, हम, हम सबके अंदर रक्त चलता है, हम एक ही मांस के बने हुए हैं, ये समानता है। ये कहीं की समानता नहीं है कि हम महिलाओं को आरक्षण चाहिए क्योंकि हम महिलाएं पिछड़े। अरे आप आइए, साथ बैठिए, सब कुछ करिए, सब तरह से। आज महिलाएं कहाँ, आप कौन कहता है कि हाउस, हाउस वाइफ बोलता है कोई क्या? हाउस मेकर है वो, फिर कितनी बड़ी बात है, है ना। अगर पति बाहर कमाता है तो पत्नी घर को बनाती है, तो समानता आ रही है ना। अगर पत्नी घर में बनाएगी नहीं तो पति कमा के लेके कहाँ जाएगा? तो ये, ये समानता की बात है।